हेलो दोस्तों, Bloody Sunday इस यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है जय और आज मैं आपको डराने के लिए भूतों की कुछ सच्ची और बहुत ही दिलचस्प ऐसी कहानियां लेकर आया हूं जिन्हें सुनने के बाद आपको यकीन नहीं होगा कि किसी आदमी के साथ ऐसा भी हो सकता है। तो बस चलिए बढ़ते हैं पहली कहानी की तरफ। मेरा नाम अभिषेक चौहान है। ये मेरे साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना है। ये बात करीब छह साल पहले की है। उस रात ऑफिस में काम का प्रेशर इतना बढ़ा हुआ था कि मुझे ओवर टाइम करके सारा काम निपटाना पड़ा और फिर मैं रात के करीब दस बजे ऑफिस से मेरे घर के लिए बाइक पर निकला और बाहर रास्ता पूरी तरह से अंधेरे में डूबा हुआ था। जब तक मैं मेन हाईवे पर था तब तक तो कई बड़ी गाड़ियां मुझे आती जाती दिखाई दे रही थी, लेकिन अब मैं वहां से आगे निकल गया था और मेरे घर की तरफ जाने वाले रास्ते पर चल रहा था, मगर वहां मेरे अलावा दूसरी कोई गाड़ी मुझे दिखाई नहीं दे रही थी। खैर अभी मैं आगे बढ़ ही रहा था जब मेरे पीछे से एक बाइक वाला आगे निकल गया। खैर मुझे तसल्ली तो हुई कि उस रास्ते पर मेरे अलावा और भी कोई मौजूद है, मगर जब थोड़ी दूर आगे पहुंचा तो मैंने देखा कि वही बाइक वाला रास्ते पर रुका हुआ था। खैर मैं जब उसके पास पहुंचा तो इससे पहले कि मैं आगे निकल पाता तभी मेरी बाइक के सामने एक आदमी आकर खड़ा हो गया। तभी मेरे बगल में मौजूद वो बाइक वाला बोला कि अजीब आदमी है, किसी को जाने नहीं दे रहा है। तब जाकर मुझे यह मसला थोड़ा समझ में आया, मगर वो तीसरा आदमी जो कि हमारे सामने खड़ा था वो इस तरह से हमारा रास्ता क्यों रोक रहा है, ये बात अभी मुझे समझ नहीं आई थी। लिहाजा मैंने उससे पूछ लिया कि आप हमारा रास्ता क्यों रोक रहे हो। मैंने अभी अपना सवाल पूरा भी नहीं किया था कि तभी वो आदमी भारी आवाज में बोला कि लौट जाओ वरना मारे जाओगे। ये सुनकर मुझे भी थोड़ा गुस्सा आया, लेकिन मैं कुछ बोलता कि तभी मेरे बगल में मौजूद बाइक वाला फिर से आगे बढ़ने की कोशिश करने लगा, मगर वो आदमी उसके सामने जाकर खड़ा हो गया। अब तो वो आदमी गुस्से से भर गया और बाइक से नीचे उतरकर उस आदमी से झगड़ने लगा।
मगर तभी कुछ ऐसा हुआ जिसे देखकर मेरे रोंगटे पूरी तरह से खड़े हो गए और मैं खौफ से दहल गया। दरअसल जैसे ही वो बाइक वाला उस आदमी से झगड़ने लगा, तभी उस आदमी का चेहरा बेहद ही भयानक रूप में बदल गया और उसने एक हाथ से ही उस बाइक वाले को करीब दस फीट ऊपर उछालकर जमीन पर पटक दिया और फिर वो भयानक खबीस उस आदमी के ऊपर चढ़कर बैठ गया और उसने उसकी गर्दन मरोड़ दी। तभी बाइक वाले की देखते ही देखते तड़पकर दर्दनाक मौत हो गई और वो खबीस उस बाइक वाले की लाश को फाड़कर खाने लगा। ये भयानक मंजर देखकर मेरे तो पसीने छूट गए और मैं फौरन वहां से पीछे की तरफ भाग निकला और पूरी रात मैं ऑफिस में ही रुका रहा। अगले दिन जब मैं घर पहुंचा तो घर वालों को मैंने सारी बातें बताई। जब मेरी बातें सुनकर घर वाले भी सकते में आ गए। आज भी ये घटना याद करके मैं सहम जाता हूँ। मेरे साथ घटी ये घटना बिल्कुल सच्ची है। मेरा नाम अमित कुमार है। ये मेरे साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना है। ये बात करीब तीन साल पहले की है। पेशे से मैं ट्रक ड्राइवर हूँ। ट्रक चलाते हुए मुझे करीब छः साल हो चुके हैं। उन दिनों मैं ट्रक पर अकेला ही था। दरअसल मेरा खलासी विकास कुछ दिनों से छुट्टी पर था क्योंकि उसकी माँ बीमार थी, तो मैं अकेला ही सफ़र पर जा रहा था। उस रात भी मैं एक लंबे सफ़र पर था। रात के करीब दो बज रहे थे। अब तक रास्ता भी पूरा साफ हो चुका था। चारों तरफ फैली खामोशी ने मुझे ट्रक की स्पीड बढ़ाने की ओर इशारा कर दिया। अभी मैं तेज रफ्तार ट्रक लिए आगे बढ़ ही रहा था कि तभी मैंने देखा रास्ते पर एक औरत मेरे ट्रक का पीछा कर रही थी। मगर हैरानी की बात यह थी कि ट्रक के पीछे फैले अंधेरे में वो औरत किसी बल्ब की तरह चमक रही थी, जिसे कि मैं साफ साफ ट्रक का पीछा करते हुए देख पा रहा था। ट्रक के साइड व्यू मिरर में उस औरत को देख मैंने नोटिस किया कि मेरा ट्रक हवा से बातें कर रहा था, तो ऐसे में किसी इंसान का ट्रक का पीछा करना यकीनन नामुमकिन था। और तभी मेरी नज़र उस औरत के चेहरे पर पड़ी तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि उस औरत का तो कोई चेहरा ही नहीं था, जिसका मतलब साफ था कि वो कोई साधारण औरत नहीं थी बल्कि भयानक डायन थी। और अब मेरी जान उस सपाट चेहरे वाली आत्मा की चपेट में थी। मैं बहुत डर गया और ट्रक को मैक्सिमम की रफ्तार में भगाने लगा।
और तभी मेरा ट्रक असंतुलित होने लगा और मेरा ट्रक पुल से भिड़कर नीचे नदी में गिर गया, जहां ट्रक समेत मैं पानी के अंदर दबने लगा। तभी मैंने भगवान से मेरी जान बचाने की प्रार्थना की, मगर ट्रक का दरवाजा मैं बार-बार खोलने की कोशिश कर रहा था, मगर पानी के दबाव के तले वो दरवाजा खुलने का नाम ही नहीं ले रहा था। पानी के अंदर सांस न ले पाने से मेरा दम घुटने लगा और मुझे मेरी मौत साफ दिखाई देने लगी। तभी मैंने ट्रक के दरवाजे पर मौजूद खिड़की को ग्लास ब्रेकर की मदद से तोड़ दिया और कांच के टूटते ही मैं खिड़की से होता हुआ बाहर निकलने लगा। तभी एक कांच का टुकड़ा मेरी शर्ट को फाड़ता हुआ मेरी पीठ पर घुस गया। मैं दर्द से कराह उठा, मगर तब तक मैं ट्रक से बाहर निकल चुका था। मगर अब भी मैं पानी के काफी अंदर मौजूद था। वो तो किस्मत से मुझे तैरना आता था, जो कि मैं तैरकर पानी के ऊपर आ गया और तैरते हुए किनारे पहुंचकर पानी से बाहर निकल आया। और फिर मैंने चारों तरफ अपनी नजरें दौड़ाई, मगर अब वो भयानक आत्मा मुझे वहां चारों तरफ दिखाई नहीं दी। तब जाकर मैंने राहत की सांस ली और फिर किसी तरह मैं वहां से भाग निकला। अगले दिन पानी से मैंने ट्रक बाहर निकलवाया और जब लोगों को मैंने मेरे साथ घटी पूरी घटना बताई तो मेरी बातें सुनकर हर शख्स सकते में आ गया। खैर, खुशकिस्मती से फिर कभी दोबारा मेरा सामना उस भयानक आत्मा से नहीं हुआ, मगर इस घटना को याद करके मैं आज भी सहम जाता हूँ। मेरे साथ घटी ये घटना बिल्कुल सच्ची है। मेरा नाम शिवम रावत है। ये मेरे साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना है। ये बात करीब तीन साल पहले की है। आज से तीन साल पहले उस रात मैं अपने दोस्त के साथ पार्टी कर रहा था। पार्टी में मौज मस्ती अपनी चरम सीमा पर पहुंच चुकी थी और मेरे कुछ नए दोस्त नशे में धुत होकर एक दूसरे की गर्लफ्रेंड के साथ गलत हरकतें करने लगे थे, जिसका नतीजा ये हुआ कि हम सब आपस में ही झगड़ पड़े और सभी वहां से निकल पड़े। अपनी गर्लफ्रेंड को उसके घर पर छोड़कर मैं फिर अपने घर के लिए निकल पड़ा। रात के दो बजे का वक्त हो रहा था और बाइक चलाते हुए जब मैंने रास्ते पर चारों तरफ नजरें दौड़ाई तो बस गहरे अंधेरे को समेटे खामोशी ही फैली दिखाई दे रही थी।
खैर, मैं अभी आगे बढ़ ही रहा था जब मैंने एक औरत को रास्ते के किनारे एक पेड़ पर चढ़ते हुए देखा। मैं ये देखकर हैरान हो गया क्योंकि वो औरत एक चिकने से सपाट पेड़ पर बेहद तीव्रता के साथ चढ़ गई थी और पेड़ के बीच पत्तियों में न जाने कहाँ गायब हो गई थी। मैंने भी वहां रुकना ठीक नहीं समझा और मैं आगे की तरफ बढ़ता रहा। लेकिन अभी मैं कुछ दूर आगे निकला ही था कि तभी वो औरत इस बार सड़क के बीचों बीच खड़ी मुझे घूरे जा रही थी और उसकी आंखें किसी सफेद बल्ब की तरह चमक रही थी। और अब वो औरत पूरी तरह से निर्वस्त्र हालत में थी, जो कि उस औरत की मनोस्थिति को प्रस्तुत कर रहा था। दरअसल अब उस औरत के चेहरे पर मुझे हवस की प्यास दिखाई दे रही थी और जब मेरी नज़र उस औरत के पैरों पर पड़ी तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि उस औरत के पैर पीछे की तरफ मुड़े हुए थे। ये देखकर मुझे समझते देर नहीं लगी कि वो औरत साधारण औरत नहीं बल्कि एक आत्मा है जो पलक झपकते ही मुझे मौत की नींद सुला सकती है। अब धीरे धीरे मैं डर के सिकंजे में खुद को फंसता महसूस कर रहा था और वो आत्मा भी मेरी तरफ अपने कदम बढ़ा रही थी। तभी मेरे दिल से आवाज आई कि अगर मौत सामने आ ही गई है तो एक आखिरी मर्तबा इससे बचने की कोशिश करनी चाहिए। लिहाजा मैंने फौरन अपनी बाइक को पीछे की तरफ मोड़ा और बाइक को भगाने लगा, तो वहीं वो आत्मा भी ठीक मेरी बाइक का पीछा करने लगी। उसकी भयानक गुर्राहट मुझे साफ सुनाई दे रही थी और मैं मन ही मन ये तय कर चुका था कि मैं मौत से आज खुद को बाहर निकाल कर रहूंगा। फिर भी मौत बनकर वो चुड़ैल मेरा पीछा तीव्रता से कर रही थी। लेकिन फिर मैं तब तक नहीं रुका जब तक कि मैं एक सुरक्षित स्थान तक नहीं पहुंच गया और वहां मैंने चारों तरफ नजरें दौड़ाई तो मुझे वो आत्मा दिखाई नहीं दी। तब जाकर मेरी जान में जान आई और फिर मैं अपनी गर्लफ्रेंड के घर चला गया, जहां उसको मैंने सारी बात बताई तो मेरी बातें सुनकर वो भी हैरान थी। इस घटना के बाद फिर कभी मेरा सामना उस आत्मा से नहीं हुआ, लेकिन इस घटना को मैं आज तक भुला नहीं पाया, क्योंकि ये घटना मेरी जिंदगी की पहली और आखिरी ऐसी घटना है जिसे याद करके मैं आज भी सहम जाता हूँ। मेरे साथ घटी ये घटना बिल्कुल सच्ची है।
मेरा नाम प्रशांत राय है। ये मेरे दादा के साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना है। इस घटना के बारे में मुझे दादाजी ने करीब चार साल पहले बताया था। उन्होंने बताया कि उनके बचपन में उन्होंने एक आत्मा का सामना किया था। दादाजी की इस बात ने मेरे अंदर उस घटना को जानने में दिलचस्पी बढ़ा दी थी और फिर मैंने दादाजी से सब कुछ विस्तार में बताने के लिए कहा। तब दादाजी ने बताया कि गर्मियों के दिन थे और मेरे दादाजी अपने दोस्तों के साथ आम के बगीचे में चोरी छुपे आम तोड़ने के लिए गए थे, लेकिन उस आम के बगीचे की रखवाली एक बूढ़ी औरत करती थी जो कि उम्र के तकाजे में काफ़ी बिखर चुकी थी। अब उसे ठीक से दिखाई भी नहीं देता था। तो दादाजी और उनके दोस्त आम के पेड़ पर चढ़ जाते और जब वो बूढ़ी औरत आती तो सभी शांति का परिचय देते हुए पेड़ की टहनियों पर चिपक कर बैठ जाते, जिससे उस बुढ़िया को उनकी मौजूदगी का पता नहीं चलता और वो वहां से चली जाती। लेकिन उस दिन भरी दोपहर जब दादाजी अपने दोस्तों के साथ आम तोड़ रहे थे तो उन्हें एक भारी आवाज सुनाई दी, चले जाओ, ये मेरा बगीचा है, ये मेरे आम हैं। वो आवाज इतनी भारी थी कि दादाजी और उनके दोस्त काफी घबरा गए। सभी शांत होकर एक जगह बैठ गए, यानी कि पेड़ की टहनियों पर ही मौजूद होने के बावजूद शांत होकर उन्हीं टहनियों से चिपक गए। पेड़ से नीचे की तरफ देखने लगे, मगर नीचे उन्हें वो बुढ़िया दिखाई नहीं दी। मगर वो लोग कुछ देर पेड़ की टहनी से चिपक कर बैठे रहे। मगर अभी वो लोग बैठे ही थे कि तभी दादाजी के हाथ पर खून की बूंद टपकने लगी। तो दादाजी हाथ झिटकते हुए जैसे ही उन्होंने ऊपर की तरफ देखा तो जो दृश्य दादाजी के सामने आया उसने उन्हें और उनके दोस्तों को खौफ का असली मंजर दिखा दिया। दरअसल जब दादाजी ने ऊपर देखा तो ऊपर आम के पेड़ की एक मोटी टहनी पर वही बुढ़िया फांसी के फंदे पर झूल रही थी, मगर उसकी सफेद मोतीदार आंखें उन लोगों के ऊपर टिकी हुई थी और उसकी जीभ मुंह से बाहर निकली हुई थी, जिसकी लंबाई एक हाथ के बराबर थी।
मगर अब उस बुढ़िया का चेहरा पहले जैसा नहीं था। उसका चेहरा कटा फटा हुआ था और खून बह रहा था और देखते ही देखते पेड़ की टहनी पूरी तरह से खून से भीग चुकी थी। ये भयानक मंजर देखकर दादाजी पेड़ से नीचे गिर पड़े और उनके बाकी दोस्त भी चीखते चिल्लाते हुए पेड़ से नीचे उतरे। मगर पेड़ से गिरने की वजह से दादाजी बेहोश हो गए थे, परंतु उनके दोस्तों ने उन्हें कंधे पर उठा लिया और सभी लोग वहां से भाग निकले। और जब दादाजी को लेकर उनके दोस्त दादाजी के घर पहुंचे तो घर वाले दादाजी को बेहोश देखकर परेशान हो गए और फिर घर वालों के पूछने पर दादाजी के दोस्तों ने घर वालों को सारी बात बताई। तो सारी बातें सुनकर घर वालों ने दादाजी के दोस्तों को खूब डांट लगाई कि चोरी करना गलत बात है। फिर घर वालों ने गांव के ही एक डॉक्टर जी से घर पर बुलाया और फिर डॉक्टर ने दादाजी को कुछ दवाइयां पिलाई और उनके चेहरे पर पानी के छींटे मारे। तब जाकर दादाजी को होश आया और होश में आते ही डर के मारे दादाजी रोने गिड़गिड़ाने लगे। और फिर घर वालों ने बताया कि उस आम के बगीचे की रखवाली करने वाली उस बुढ़िया ने कुछ दिनों पहले वहीं बाग में आम के बगीचे में आम के एक पेड़ से लटककर फांसी खा ली थी। तब से ही उसकी आत्मा वहां भटक रही है और वहां किसी को आम खाने नहीं देती। और घर वालों की बातें सुनकर दादाजी और उनके दोस्त भी सकते में आ गए। और फिर कभी दादाजी ने उस आम के बगीचे में जाना ठीक नहीं समझा और आज भी दादाजी इस घटना को याद करके सहम जाते हैं। मेरे दादाजी के साथ घटी ये घटना बिल्कुल सच्ची है। मेरा नाम प्रतीक है। ये मेरे साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना है। ये बात आज से लगभग छः साल पहले की है। तब मैं शहर में नौकरी करता था और शहर में ही मैंने एक घर किराए पर ले लिया था। मैं नौकरी के लिए हर रोज़ सुबह साढ़े आठ बजे से अपने घर से निकलता और साढ़े आठ बजे तक ही वापस ऑफिस से घर आ जाता था।
मैं ऑफिस अपनी बाइक से जाता था और अपनी बाइक से ही मैं वापस घर के लिए लौटता था। ये बात तब की है जब एक रात जब एक रात मैं अपने घर के लिए निकलने के लिए ऑफिस के बाइक पार्किंग एरिया में गया और अपनी बाइक स्टार्ट करने लगा। मगर उस दिन मुझे पता नहीं मेरी बाइक पर क्या हुआ, पर मेरी बाइक लाख कोशिशों के बावजूद स्टार्ट नहीं हुई। और तो और बाइक को स्टार्ट करने के चक्कर में मुझे और भी काफ़ी रात हो गई। और फिर मैंने सोचा कि आज रात मैं अपने घर तक ऑटो से चला जाता हूँ और फिर कल बाइक में जो भी खराबी आई है उसे मैं मैकेनिक से ठीक करवाऊंगा। ये सोचकर मैं पैदल ही ऑफिस से घर के लिए निकल पड़ा और रास्ते में चौराहे के पास पहुंचकर मैं किसी ऑटो या रिक्शे वाले की तलाश करने लगा। किस्मत से मुझे जल्दी ही एक ऑटो वाला मिल गया और फिर मैंने उससे अपने घर के पते पर चलने को बोला तो वो तैयार हो गया और फिर मैं उस ऑटो वाले के साथ अपने घर के लिए निकल पड़ा। दरअसल मेरे घर के रास्ते पर जाने पर बीच में एक कब्रिस्तान पड़ता है और उस कब्रिस्तान के बारे में लोगों का मानना था कि वहाँ पर कई सारी आत्माएं रात के वक्त भटकती हैं। और मेरे खुद के शहर में बिताए वक्त के दौरान मैंने उस कब्रिस्तान के पास में रात में हुई कई रहस्यमयी दुर्घटनाओं और हादसों के बारे में सुना था। मगर क्योंकि मेरा घर उस कब्रिस्तान से दूर आगे ही पड़ता था, इसलिए मजबूरन मुझे हर रोज उसी रास्ते से आना जाना पड़ता था। और क्योंकि मेरा घर उस कब्रिस्तान से कुछ ही दूरी पर था, इसीलिए लोग डर से उस घर पर रहना नहीं चाहते थे, जिस वजह से वो घर मुझे बेहद ही कम पैसों में किराए पर मिल गया था। शहर में उस कब्रिस्तान का डर इस कदर फैला हुआ था कि कोई भी ऑटो या रिक्शा वाला रात के वक्त उस रास्ते पर चलने के लिए तैयार नहीं होता था। मगर मेरे केस में ऐसा था कि जिस ऑटो वाले के साथ मैं अपने घर के लिए निकला था वो अभी शहर में नया था, जो कि मुझे रास्ते में उसी से पूछने पर पता चला था, तो इसीलिए उसे इस बारे में कुछ भी पता नहीं था और स्वाभाविक था कि मैंने उसे इस बारे में कुछ बताया भी नहीं था। खैर, रास्ते पर चलते चलते मैं उस ऑटो वाले के साथ कब्रिस्तान से बच कुछ ही दूरी पर था। उस रात मुझे भी बेहद डर लग रहा था क्योंकि मुझे वापस घर लौटने में काफ़ी रात हो गई थी। उस वक्त रात के तकरीबन साढ़े दस बज रहे थे। खैर, उस रात रास्ते पर चलते हुए मुझे एक भी गाड़ी रास्ते पर चलते हुए नजर नहीं आ रही थी।
रास्ते पर गहरा सन्नाटा पसरा हुआ था और तभी मैंने देखा कि ऑटो कब्रिस्तान के पास पहुंच गई है। वो देखकर मेरी सांसें बेहद तेज चलने लगी और मैंने फौरन ऑटो के ड्राइवर से कहा कि ऑटो को और तेज चलाओ। मेरे ऐसा बोलने पर ऑटो के ड्राइवर ने मुझसे पूछा कि क्यों भाई साहब, क्या हुआ? ऑटो तो लगभग पहले से ही तेज चल रहा है, फिर आप अचानक से ऑटो को और तेज चलाने के लिए क्यों बोल रहे हो? उस ऑटो वाले की बात पर मैंने उससे कहा कि अरे यार, ये जगह ठीक नहीं है, यहाँ पर रात के वक्त भूत प्रेत और आत्माएं भटकती हैं। मेरी ये बात सुनकर ऑटो वाला तेज तेज हंसने लगा और मुझसे बोला कि अरे भाई साहब, भूत वूत कुछ नहीं होता। और इतना बोलकर हंसते हुए वो भूतों को गालियां देने लगा। और तभी अचानक से हवा बेहद ही तेज चलने लगी और तभी मैंने देखा कि कब्रिस्तान से एक सफ़ेद साया बेहद ही तेजी से ऑटो के सामने आ गया और तभी उस साये ने एक झटके से चलते हुए ऑटो को पलट दिया और फिर ऑटो जमीन पर घिसटते हुए कुछ दूर तक चला गया और फिर दर्द से कराहते हुए मैं ऑटो से बाहर निकला और फिर मैंने उस ऑटो वाले ड्राइवर की मदद के लिए ऑटो की ड्राइविंग सीट पर देखा तो मैंने देखा कि वो ऑटो ड्राइवर ड्राइविंग सीट पर नहीं था। और फिर तभी मुझे कब्रिस्तान की तरफ से उस ऑटो ड्राइवर की चीखें सुनाई दी। तो उसकी चीखें सुनकर मैंने पीछे उस कब्रिस्तान की तरफ पलट कर देखा तो मैंने जो देखा वो देखकर मेरे पसीने छूट गए और मैं पसीने से लथपथ हो गया। मैंने देखा कि वो ऑटो ड्राइवर कब्रिस्तान के सामने रास्ते पर ऊपर हवा में लटका हुआ था और जोर जोर से चीखें लगा रहा था। और तभी मैंने देखा कि कब्रिस्तान से कई सारे सफ़ेद साए बेहद ही तेजी से रास्ते पर आ गए और फिर तभी उन सफ़ेद सायों ने उस ऑटो ड्राइवर को चारों तरफ से घेर लिया और फिर मेरे देखते ही देखते उन सफ़ेद सायों ने उस ऑटो ड्राइवर के शरीर को नोच नोच कर कई हिस्सों में बांट दिया और बेरहमी से उसकी हत्या कर दी। वो देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए और मेरी जान हलक में अटक गई और मेरी सांस फूलने लगी और मैं डरते हुए धीरे धीरे उस कब्रिस्तान से दूर जाने लगा। मैं इतना खौफजदा था कि उल्टे पांव ही पीछे हटकर उस कब्रिस्तान से दूर जा रहा था।
मगर तभी मैंने देखा कि वो सफ़ेद साए वापस कब्रिस्तान के अंदर जाने लगे और उन्हीं के साथ ऑटो ड्राइवर के मांस के टुकड़े हवा में उड़ते हुए एक पल में कब्रिस्तान के अंदर चले गए और मेरी आंखों से ओझल हो गए। वो देखकर मेरी जान में जान आई और फिर मैं अपनी जान हथेली पर लेकर अपने घर की तरफ भागने लगा और तब तक नहीं रुका जब तक मैं अपने घर नहीं पहुंच गया। उस रात पूरी रात डर और खौफ से मुझे नींद नहीं आई। पूरी रात यही सोचकर मेरी जान निकली जा रही थी कि कहीं वो भयानक साए मेरे घर पर ना आ जाएं और कहीं मेरा भी वही हाल न करें जो उन्होंने उस ऑटो वाले ड्राइवर का किया था। खैर, जैसे तैसे वो रात कटी और फिर सुबह होते ही मैंने वो घर छोड़ दिया और अपना सामान लेकर मैं उसी शहर में दूसरी जगह एक घर पर शिफ्ट हो गया। और फिर उसके बाद मुझे सिर्फ इतनी खबर मिली कि उस कब्रिस्तान के पास पुलिस को एक लावारिस ऑटो पड़ा मिला है, मगर उस ऑटो ड्राइवर की लाश के टुकड़े भी किसी के हाथ नहीं आए। तो दोस्तों, ये थी मेरे साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना। मेरा नाम वासु है। ये मेरे और मेरे दोस्त बसंत के साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना है। ये बात तब की है जब एक रात मैं इंगेजमेंट शूट करके वापस अपने घर लौट रहा था। इंगेजमेंट शूट करके वापस घर लौटने में मुझे काफ़ी रात हो गई थी। तकरीबन रात के दो बज चुके थे और अभी भी घर लौटने में मुझे तकरीबन डेढ़ घंटे का सफ़र और तय करना था। उस रात मेरे साथ मेरा दोस्त बसंत भी था, जिसे सफ़र लंबा होने की वजह से मैं इंगेजमेंट में अपने साथ ही ले गया था। दरअसल बात ऐसी थी कि उस इंगेजमेंट में जाने पर बीच में एक जंगल पड़ता था, यानी कि लगभग 12-15 किलोमीटर के दायरे में कोई इंसानी बस्ती मौजूद नहीं थी, जिस वजह से मैंने सोचा कि सफ़र भी लंबा है और रास्ता भी ठीक नहीं, इसीलिए मेरा अकेले उस इंगेजमेंट पर सूट के लिए जाना ठीक नहीं होगा। और फिर जब मैंने बसंत से इस बारे में बात की तो जंगल का नाम सुनकर उसने मेरे साथ जाने से मना कर दिया, मगर फिर मेरे उसको पैसों का लालच देने पर वो मान गया। खैर, उस रात जब हम दोनों मेरी बाइक पर इंगेजमेंट शूट खत्म करके वापस लौट रहे थे, तब मेरा दोस्त बसंत उस जंगल के बारे में सोचकर बेहद ही डर रहा था। तो इस पर मैंने उससे कहा कि अरे यार, आदमी होकर इतना डरता है, जंगल ही तो है, कोई भूत प्रेत थोड़ी ही है जो तुझे खा जाएगा।
तो मेरी इस बात पर बसंत ने मुझसे कहा कि यार तू इतनी रात को अकेला कैसे ट्रैवल कर लेता होगा, तुझे डर नहीं लगता? बसंत की बात सुनकर मैं हंसते हुए बोला कि क्या यार, मैं बच्चा थोड़े ही हूँ जो डरूंगा। ये सब बातें करते हुए हम आगे बढ़े ही जा रहे थे और फिर हमें पता भी नहीं चला कि कब हम बातें करते हुए जंगल के बेहद अंदर आ गए। तभी मेरी नज़र रास्ते पर बीचों बीच खड़ी एक लड़की पर पड़ी। उस लड़की ने सफ़ेद कपड़े पहन रखे थे। उस लड़की को देखते ही मैंने दूर से ही बाइक रोक दी और फिर मैंने बसंत से कहा, यार वो आगे देख, बीच रास्ते पर कोई लड़की खड़ी है। उस लड़की को देखकर मेरे दोस्त बसंत ने कहा, यार इतनी रात गए लड़की और वो भी सुनसान और घने जंगल में, कौन है ये? और फिर आगे मेरे दोस्त ने कहा कि यार मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है, हो सकता है ये कोई चोर लुटेरे हों और ये हमें फंसाने की कोई चाल हो, तुम बाइक मत रोकना और बेहद ही तेजी के साथ उस लड़की के दूर से ही आगे निकल जाना। बसंत की बात सुनकर मुझे भी उसकी बात ठीक लगी और मैंने बाइक को फुल स्पीड पर भगाना शुरू कर दिया। मगर जैसे ही हम दोनों उस लड़की के पास से गुजर रहे थे तो उस लड़की को देखकर हम दोनों एकदम से चीख पड़े और फिर बिना देरी किए मैंने बाइक की स्पीड और भी तेज कर दी। मैं कैसे भी करके अपने आप को संभाले हुए था, मगर मेरा दोस्त बसंत बहुत ही ज़्यादा घबरा गया था। वो ज़ोर ज़ोर से कपकपा रहा था और रोता भी जा रहा था। फिर मैंने उसकी बिगड़ती हालत को देखते हुए उसे कहा, भाई घबरा मत, तू मुझे कसकर पकड़ ले और अपनी आंखें बंद कर ले। मेरी बात पर बसंत ने मुझे कसकर पकड़ लिया और अपनी आंखें भी बंद कर ली। और फिर तभी मेरी नज़र साइड मिरर पर गई तो मैंने देखा कि वो लड़की बाइक के साथ साथ दौड़ रही है। वो देखकर मेरी जान हलक में अटक गई, मगर मैंने कैसे भी करके खुद पर काबू बनाए रखा और बसंत को इस बात का पता नहीं चलने दिया। मैं ये देखकर हैरान था कि इतनी स्पीड में चल रही बाइक के साथ भला ये लड़की कैसे दौड़ रही है। हैरानी की बात तो ये थी कि उस लड़की की ना तो कोई आंख थी और ना ही मुंह। उसका पूरा का पूरा चेहरा सपाट था।
उस भयानक बला को लगातार अपनी बाइक के साथ दौड़ते हुए देखकर अब मेरे हाथ पांव फूलने लगे थे और मेरा शरीर भी कपकपाने लगा था कि तभी पीछे बैठे मेरे दोस्त बसंत ने अपनी आंखें खोल ली और चीखते हुए बसंत सकपकाकर चलती बाइक से नीचे गिर पड़ा और जिस वजह से बाइक से मेरा संतुलन भी बिगड़ गया और मैं भी बाइक के साथ ज़मीन पर घिसटते हुए काफ़ी दूर जाकर गिरा, जिस वजह से मुझे काफ़ी चोट आई और मैं कराहते हुए जैसे तैसे उठा ये देखने के लिए कि मेरा दोस्त बसंत तो ठीक है। मैंने फ़ोन की फ्लैश लाइट ऑन की और बसंत को ढूंढने के लिए वापस जंगल में रास्ते पर पीछे की ओर जाने लगा। उस जगह पर जहां बसंत उस भयानक बला को देखकर सकपकाकर बाइक से नीचे गिर गया था। और फिर जैसे ही रास्ते पर मैं उस जगह पर पहुंचा तो फ़ोन की फ्लैश में मैंने जो देखा वो देखकर मेरे पसीने छूट गए और मैं पसीने से लथपथ हो गया। मैंने देखा कि उस जगह रास्ते पर खून ही खून था और बीच रास्ते पर बसंत का कटा हुआ सर पड़ा था, जो कि इतनी विभत्स हालत में था कि उसे देखकर मैं लड़खड़ाकर जमीन पर गिर पड़ा। मेरी सांसें बेहद ही तेज चल रही थी। मैंने फ़ोन की फ्लैश में रास्ते पर चारों तरफ देखा, मगर बसंत के धड़ का कोई अता पता ही नहीं था। बसंत का सर इतनी बुरी हालत में था कि उसकी आंखों की पुतलियां तक उस बला ने निकाल ली थी और उसकी आंखों से खून बहे जा रहा था। वो सब देखकर मेरी जान हलक में अटक गई थी और फिर मैं जैसे तैसे उठा और भागते हुए अपनी बाइक के पास पहुंचा और बाइक स्टार्ट करने की कोशिश करने लगा, मगर मेरी बाइक स्टार्ट ही नहीं हो रही थी। मैं बार बार बाइक पर किक मारकर उसे स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा था कि तभी मुझे जंगल से एक दिल दहला देने वाली चीख सुनाई दी, जो कि इतनी तेज थी कि कुछ समय के लिए मेरे कान सन्न पड़ गए। वो भयानक चीख सुनकर मैं भी जोर जोर से चीखे मारने लगा और भगवान से मेरी जान बचाने की प्रार्थना करने लगा और तभी भगवान की कृपा से मेरी बाइक स्टार्ट हो गई और फिर अपनी जान हथेली पर लेकर मैंने बाइक को फुल स्पीड पर भगा दिया और फिर मैं तब तक नहीं रुका जब तक कि मैं अपने घर नहीं पहुंच गया। और फिर घर पहुंचने के बाद डर और खौफ से मुझे कई रातों तक नींद ही नहीं आई और जब भी नींद आती तो उस रात के भयानक सपने आने लगते।
और फिर इस घटना के बाद मुझे तकरीबन एक महीने तक लगातार बुखार रहा और आज उस घटना को याद करके मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं और मैं आज भी खौफ के साए में जी रहा हूँ। तो दोस्तों ये थी मेरे साथ घटी बिल्कुल सच्ची घटना। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की कहानियाँ। मैं यानी Jay Shukla आपसे मिलता हूँ कुछ और सच्ची और बहुत ही खौफनाक कहानियों के साथ। इस चैनल को ज़रूर Subscribe कर लीजिए, क्योंकि Bloody Sunday इस यूट्यूब चैनल पर आपको भूतों की बेहद ही खौफनाक और सच्ची और बहुत ही रहस्यमय कुछ ऐसी कहानियाँ सुनने को मिलेंगी जिन्हें सुनने के बाद आपको बहुत मज़ा आएगा। मैं मिलता हूँ आपसे कुछ और सच्ची कहानियों के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।